फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel OfficialEnglishGuru पर। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको जॉब से रिलेटेड सारी अपडेट समय से मिलती रहती हैं। इसी प्रकार की अपडेट्स के साथ मैं आपके बीच हाजिर हूं। आज का हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा विज्ञापित 2021 का जो विज्ञापन है उसमें UP TGT PGT अंग्रेजी की तैयारी के लिए। फ्रेंड्स, ये UP TGT अंग्रेजी प्रश्न पत्र का सॉल्व पेपर नंबर 6 वीडियो है। अगर आपने इससे पहले की वीडियो नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल की वीडियो लिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। और TGT PGT की तैयारी के लिए यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि फ्रेंड्स आपको इस प्रकार की अपडेट समय से मिलती रहे। तो चलिएगा फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये सिक्स्थ पार्ट है TGT English के सॉल्ड पेपर का। तो आप देखिएगा स्क्रीन पर फ्रेंड्स, क्वेश्चन दिया हुआ है, direction, fill in the blanks with the appropriate option one zero four to one thirteen, यानी 104 से लेकर 113 तक आपको ब्लैंक्स अप्रोप्रिएट वर्ड्स भरने हैं। फर्स्ट दिया है bees display distinct preferences of different colours but are also sensitive to ultraviolet light. तो फ्रेंड्स आप देखिए यहाँ नीचे बट ऑल्सो दिया है तो पेयर कंजक्शन होता है not only ellipsis but also, यानी कि not only के साथ बट आल्सो लगता है। तो फ्रेंड्स यहाँ बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, हाँ, जुपिटर 105 को देखें, 105 को, Jupiter the largest planet in the solar system. तो फ्रेंड्स ये सुपरलेटिव फॉर्म में दिया हुआ है, तो Jupiter is the largest planet in the solar system. Question number 106 को देखिएगा फ्रेंड्स, 106, 106 में दिया हुआ है when sugar to yeast fermentation takes place. तो जब शुगर को ईस्ट में हम ऐड करते हैं तो फर्मेंटेशन टेक्स प्लेस। तो यहाँ पर फ्रेंड फ्रेंड्स आप ऐसे समझिएगा, जो जब भी कोई सेंटेंस दिया हो उसमें सब्जेक्ट अगर लाइफलेस है, निर्जीव है, तो मोस्टली उसमें एक्शन वर्ड आती है, तो वो पैसिव वॉइस फॉर्म में बनता है। तो यहाँ होगा व्हेन शुगर इज एडेड, तो यानी कि डी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 107 को देखेंगे, the overall efficiency of a system can be that of its weakest element. तो फ्रेंड्स इसका सही आप देखिएगा that of its weakest element, तो यहाँ कॉम्परेटिव फॉर्म आनी है क्योंकि then then के बाद that of और those of लगता है। तो फ्रेंड्स यहाँ नो ग्रेटर देन, यानी कि आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा 107 में। 108 नेक्स्ट क्वेश्चन को आप देखेंगे, At agriculture stations many types of grasses grass are grown, यानी कि एग्रीकल्चर स्टेशंस पर आप देखते हैं विभिन्न प्रकार की ग्रास को ग्रोन किया जाता है अंडर वेरियस कंडीशंस, विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों में। तो अंडर फ्रेंड्स यहाँ प्रीपोजिशन यूज होगा अंडर। नाइन को देखेंगे, one zero nine, nitric acid copper to give off brown fumes of nitrogen dioxide. तो फ्रेंड्स ये साइंटिफिक एक्शन है, तो इस सेंटेंस को आप इंडेफिनिट में रखेंगे तो रिएक्ट्स विद, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा, ठीक है ना। तो सी ऑप्शन 109 का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1010 को देखिएगा आप, 1010 इसमें दिया है the saturated fat in dairy foods is thought a factor in heart disease, यानी कि जो डेयरी फूड है वो माना जाता है कि हार्ट डिसीज़ में बहुत बड़ा कारक है। तो फ्रेंड्स यहाँ सही ऑप्शन होगा to be, to be a factor, thought to be a factor in heart disease. Triple one यानी कि 111 नंबर क्वेश्चन को देखें, robots are being used increasingly in industry as they can work on large jobs faster, are more precise and. तो फ्रेंड्स यहाँ पूछा है ना कि जो robots are being used increasingly, आज काफ़ी तादाद में रोबोट्स का हम यूज़ कर रहे हैं इन इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज में, as they can work on large jobs faster, और वो बहुत तेज़ी से काम कर सकते हैं, are more precise and don't tire easily, यानी कि ये बहुत ही संक्षिप्त होते हैं और आसानी से थकने वाले नहीं होते हैं। तो यानी कि सी ऑप्शन सही होगा। 112 को देखिएगा फ्रेंड्स, 112 में दिया है many plants can grow in water, बहुत सारे प्लांट्स जो पानी में ग्रो कर जाते हैं without any soil nutrients are added, यानी कि without any soil as long as nutrients are added, यानी कि अगर उस वाटर में वहाँ सॉइल बेशक ना हो लेकिन वाटर में अगर न्यूट्रिएंट्स रहते हैं तो बहुत सारे प्लांट्स हैं जो वाटर में भी ग्रो कर जाते हैं। थर्टीन नंबर क्वेश्चन को देखिएगा फ्रेंड्स, थर्टीन में दिया हुआ है management as the organisation and coordination of an enterprises. तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी पैसिव फॉर्म में बनेगा कैन बी डिफाइंड एज, ठीक है, डिफाइन के साथ एज का यूज़ होता है, तो डिफाइन तो चारों ही ऑप्शन में, लेकिन can be defined as the organisation and coordination of an enterprises. Next question number 14 को देखेंगे। 14 से पहले फ्रेंड्स आप इसमें इंस्ट्रक्शन देख लीजिए, डायरेक्शन में दिया हुआ है। In the following sentence identify the one bold word और फ्रेज। उस वन बोल्ड वर्ड को, मोटे छपे हुए अक्षर शब्द को या फ्रेज को देखिए, that must be changed in order for the sentence to be correct. Sentence को करेक्ट करने के लिए उन बोल्ड वर्ड को चेंज करना होगा, यानी कि आपको यहाँ पता लगाना है कि कौन से वर्ड को चेंज करना है, उसे मार्क कर दीजिएगा। जैसे 14 में लिखा हुआ है यहाँ, although we are no longer young we still enjoy to study language. तो फ्रेंड्स यहाँ पर डी ऑप्शन में करेक्शन है। क्यों? क्योंकि एंजॉय के साथ ना जीरेंडियल फॉर्म लगती है, वर्ब को जीरेंड के रूप में लिखना होता है, तो यहाँ होना चाहिए था एंजॉय स्टडिंग लैंग्वेज, तो यानी कि डी ऑप्शन आपका सही होगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन को देखिए फ्रेंड्स, 15 में लिखा है before the nineteen twenties scientists use to, ये कहा जा रहा है कि 1920 से पहले जो साइंटिस्ट थे वो यूज़ करते थे, किया करते थे। तो फ्रेंड्स ये प्रेजेंट में वर्ब दी हुई है जबकि पास्ट फॉर्म में होनी चाहिए, तो इसका बी ऑप्शन आपका होगा, इसमें यूज टू होना चाहिए, यानी कि आपको एरर फाइंड करनी है किस पोर्शन में। नेक्स्ट 16 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा, nuclear waste has traditionally been stored in steel drums, what are subject to rust. तो फ्रेंड्स ड्रम्स के लिए जो एडजेक्टिव लगाया है ना, रिलेटिव प्रोनाउन लगा हुआ है, तो वो what what नहीं, ड्रम्स के अकॉर्डिंग ना विच होना चाहिए, तो यानी कि बी ऑप्शन में आपका करेक्शन है, बी ऑप्शन। तो यहाँ व्हाट के स्थान पर आप कर लेंगे विच, तो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए 17 को, the immune system is the body's way of protecting itself against the viruses, against viruses. तो फ्रेंड्स देखिएगा यहाँ इटसेल्फ दिया हुआ है, तो यहाँ पर होना चाहिए the immune system is the body's way of protecting. तो बॉडीज फ्रेंड्स यहाँ मिस्टेक है आपकी, यानी कि बी पोर्शन में मिस्टेक है, यहाँ पर करेक्ट क्या होगा ना, बॉडीज, इस प्रकार होना चाहिए अपॉस्ट्रोफी एस लगाकर बॉडीज, ठीक है ना। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखिए एटीन, एटीन नंबर पर देखिएगा friends, originate in Ethiopia coffee was drunk in the Arab world before it came to Europe. Friends ये देखिए पास्ट फॉर्म में, ये भी पास्ट फॉर्म में, और यहाँ पर है ना ये प्रेजेंट फॉर्म दिया हुआ है, तो यहाँ ओरिजिनेटेड होना चाहिए, यानी कि ए ऑप्शन आपका ए वाला जो ऑप्शन है उसमें मिस्टेक है, तो ए ऑप्शन आप टिक कर देंगे। हाँ, 19 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा, Amsterdam is a town, Amsterdam वह टाउन है हु, फ्रेंड्स आप यही समझ रहे होंगे हु है ना, पर्सन के लिए रिलेटिव प्रोनाउन लगता है, हु हुम हुज है ना, और एम्स्टर्डम ये प्लेस है तो इसके लिए दैट विच या वेयर। अब ये आगे देखते हैं क्या होता है इसमें। Amsterdam is a town who is sometimes referred to be the Venice of northern Europe because of its canals. तो यहाँ हु की जगह फ्रेंड्स विच होना चाहिए, है ना, तो ये आपका ए ऑप्शन में मिस्टेक है, यहाँ ए को मार्क कर लेंगे। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन को देखिएगा, twenty, the sea wasp release a poison, sea wasp एक पॉइजन को रिलीज करती है दैट किल। तो फ्रेंड्स यहाँ दैट जो रिलेटिव प्रोनाउन लगा है वो किसके लिए लगा है, वास्प के लिए, आ, और सिंगुलर है तो यहाँ किल नहीं किल्स होगा, किल्स अ पर्सन, यानी कि आपके सी ऑप्शन में मिस्टेक है, यानी कि सी किल्स होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, one hundred twenty one को देखिएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी वन में दिया हुआ है, Halley's comet approaches the earth close to be visible every seventy five years. तो फ्रेंड्स ये देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट में एक्शन हो रहा है, तो द अर्थ क्लोज, या तो यह क्लोज्ड होता पास्ट में चला जाता, लेकिन ये प्रेजेंट में इंडेफिनिट की बात हो रही है तो यहाँ क्लोजेज होगा, यानी कि बी ऑप्शन में यहाँ भी मिस्टेक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए डायरेक्शन देखिएगा friends, answer the following questions one twenty two to one twenty five. तो क्वेश्चन दिया है ट्वेंटी टू पे देखेंगे आप, the meaning of euthanasia. Euthanasia का मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, तो ये होता है मैरी किलिंग, ठीक है ना, मैरी किलिंग, यहाँ डबल आर होगा, मैरी किलिंग, ये ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, यूथेनेसिया, ठीक है ना, मैरी किलिंग। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री पे लिखा है अकम्प्लिस मीन्स। फ्रेंड्स अकम्प्लिस दो वर्ड होते हैं, एक अकम्प्लिस है सी ई लास्ट में लिखा है, वहाँ एस एच लिखा हो तो होता है पूरा करना, लेकिन यहाँ अकम्प्लिस का मतलब है अपराध में भागीदार होना। तो आप अपराध में भागीदार होना है, अगर वर्ड का मीन समझ लेंगे तो आप ऑप्शन अपने आप टिक कर लेंगे कि इसका तो एसोसिएट इन क्राइम ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि ये ऑप्शन सही होगा। वन ट्वेंटी फोर को देखेंगे, the condition of self government is called, जहाँ पर सेल्फ गवर्नमेंट की कंडीशन होती है उसको हम कहते हैं ऑटोनॉमी। आप ऑटोनॉमस वर्ड यूज करते हैं ना, जो स्वायत्त खुद में ही रहता है तो वो सेल्फ गवर्नमेंट कहा जाता है, ऑटोनॉमी। नेक्स्ट देखेंगे फ्रेंड्स, इस पेपर का ये लास्ट क्वेश्चन होगा, और वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए फ्रेंड्स, और वीडियो को, वीडियो की लिंक को अपने अन्य ग्रुप्स में भी सेंड करिए। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन को आप देखिएगा, ट्वेंटी फाइव में दिया है one who abstains completely from alcoholic alcohol is called, यानी कि वह व्यक्ति जो अपने आप को पूर्ण रूप से नशीले पदार्थों से दूर रखता है उसे कहा जाता है। तो इसका टीटोटलर फ्रेंड होगा।
मादक पदार्थ न लेने वाला, यानी कि नशीले पदार्थों का सेवन, ड्रिंक न करने वाला, teetotaler. Thank you friends.